हेलो स्टूडेंट्स, मैं पार्वती शर्मा आपको इस वीडियो लेक्चर के द्वारा कक्षा एट्थ का संस्कृत का चैप्टर सेकंड पढ़ा रही हूँ। पिछले वीडियो में स्टूडेंट्स हमने क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट और सेकंड किया। फ़र्स्ट क्वेश्चन था हमारा, कुछ शब्द दे रखे थे उनको आपको उच्चारण करना था, तो उसको आपको रिटर्न नोटबुक में नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड था एक पदेन उत्तरत, यानी एक पद में उत्तर देना था। आप क्वेश्चन नंबर थर्ड है स्टूडेंट्स, पूर्ण वाक्यन उत्तरत, यानी पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट है, खरन खरै कुत्र प्रतिवस्ति सम। खरन खरै कहाँ रहता था? कुत्र मने कहाँ, प्रतिवस्ति सम रहता था। तो स्टूडेंट्स इसका आंसर है खरन खरै वने प्रतिवस्ति सम, यानी खरन खर वन में रहता था, यानी कुत्र के स्थान पर यहाँ क्या आया? वने। बाकी सारा सेम है। खरन खर कहाँ रहता था? खरन खर वन में रहता था। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, मैतीम गुहाम दृष्ट्वा सिंह किम अचिंत्यत। मैतीम मने विशाल या बड़ी, गुहा मने गुफा को, दृष्ट्वा मने देखकर, सिंह किम अचिंत्यत, शेर ने क्या सोचा? तो इसका आंसर है स्टूडेंट्स, नूनम एतस्याम गुहायाम रात्रो को अपि जीवः आगच्छति। नूनम मने अवश्य ही इस गुफा में रात्रि को कोई भी जीव आएगा, यानी उसने बड़ी सारी गुफा को देखकर ये सोचा कि अवश्य ही रात्रि को इस गुफा में कोई जीव आएगा। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, श्रृंगालः किम अचिंत्यत। श्रृंगाल ने क्या सोचा? सह अचिंत्यत यत गुहायाम सिंह अस्ति इति। उसने सोचा, सह माने उसने, किसके लिए है? सह श्रृंगाल के लिए। उसने सोचा कि इस गुफा में क्या है? शेर है, क्योंकि उसने शेर के पांव गुफा के अंदर जाते हुए पांव के निशान देखे, इसीलिए उन्हीं निशानों को देखकर उसने ये सोचा कि इस गुफा में क्या है? शेर है। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, श्रृंगाल है कुत्र पलायति। श्रृंगाल कुत्र मने कहाँ, पलायति मने भाग गया। श्रृंगाल है दूरम पलायति, श्रृंगाल दूर भाग गया। स्टूडेंट्स अगला क्वेश्चन है, गुहाया समीपम आगतः श्रृंगालः किम पश्यति। यानी गुफा के समीप आने के बाद श्रृंगाल क्या देखता है? पश्यति मने देखता है, किम मने क्या? तो इसका आंसर है स्टूडेंट्स, सिंह पद पद्धति पश्यति, यानी शेर के पांव के निशान। सह सिंह पद पद्धति पश्यति, वह शेर के पांव के निशान देखता है। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, कह शोभते, यानी क्या शोभायमान होता है या क्या अच्छा होता है? यह तो आंसर है यह अनागतम कुरुते सह शोभते, यानी जो अनागतम मने जो आया नहीं है, कुरुते मैंने कर लेता है और जिसका उपाय शह शोभते वह अच्छा रहता है या अच्छा होता है। यानी यह अनागतम कुरुते स शोभते, जो भविष्य में जो आने वाले संकट का उपाय पहले ही कर लेता है, ठीक है, वह क्या है, शोभायमान होता है या वह अच्छा होता है। यह अनागतम कुरुते स शोभते, जो आने वाले संकट का उपाय कर लेता है वह शोभायमान होता है या वह अच्छा होता है। स्टूडेंट्स, अब क्वेश्चन नंबर फोर है, रेखांकित पदानी आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। यानी रेखांकित माने अंडरलाइन जो जिसमें की हुई है उस पद के आधार पर प्रश्न निर्माण कीजिए। यानी जो अंडरलाइन दे रखी है हमें वहीं से ही चेंज करना है। जैसे फर्स्ट है, क्षुद्रार्तः सिंह कुत्रापि आहारम न प्राप्तवान। भूख के शेर को कहीं पे भी आहारम माने भोजन, न माने नहीं, प्राप्तवान माने मिला, भूखे शेर को कहीं भी भोजन नहीं मिला। तो क्वेश्चन बने जाएगा कीदृश है, यानी शेर की स्थिति कैसे थी, कीदृश है पूरा बनेगा कीदृश है कुत्रापि आहारम न प्राप्तवान, और लास्ट में आपको लग जाएगा क्वेश्चन मार्क। यानी पहले को अगर पूछा जाएगा वहां क्वेश्चन मार्क नहीं होगा, और जब हम प्रश्न बनाएंगे तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, क्वेश्चन मार्क। तो है शूद्रातः सिंह कुत्रापि आहार न प्राप्तवान, भूखे शेर को कहीं पे भी भोजन या आहार नहीं मिला। तो शूद्रातः की जगह आ जाएगा कैसा शेर, तो कीदृश। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट, दधिपुच्छ नाम श्रृंगाल है गुहाया स्वामी आसीत। यानी दधिपुच्छ नाम का श्रृंगाल गुफा का स्वामी था। अब दधिपुच्छ हटा देते हैं नाम, तो क्वेश्चन क्या बनता है, कौन था गुफा का स्वामी, तो आ जाएगा किम या कह, दोनों का अर्थ है कौन। आप यूं भी सकते हो किम नाम श्रृंगाल गुहाया स्वामी आसीत, या कह नाम श्रृंगाल गुहाया स्वामी आसीत। अगला है एषा गुहा स्वामिन सदा आह्वान करोति। एषा गुहा, ये गुफा सदा माने हमेशा स्वामी का आह्वान करती है, वो शेर ने सोचा था। अब क्या है, किसका आह्वान करती है, स्वामीन को हटाना है, तो क्वेश्चन क्या बनता है, ये गुफा किसका हमेशा आह्वान करती है, तो आ जाएगा एषा गुहा कस्य सदा आह्वानम करोति, यह गुफा किसका हमेशा आह्वान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, भय संतस्त्र मंशाम हस्तपादादिका क्रिया न प्रवर्तते। यानी भय से ग्रस्त मन वाले या डरे हुए व्यक्ति की हाथ पांवों की क्रिया नहीं होती या हाथों पांवों में कंपन होना शुरू हो जाता है। तो हस्तपादादिका हटाते हैं तो क्वेश्चन उसकी जगह आ जाएगा कहा, भय संत्रस्त मनसाम कहा क्रिया न प्रवर्तते। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, आह्वानेन श्रृंगाल बिलस्य प्रविश्य सिंहस्य भोज्यम भविष्यति।
आह्वाने श्रृंगालय बिले प्रविश्य सिंहस्य भोज्यम भविष्यति। यानी आह्वान करने से श्रृंगाल बिल में प्रवेश करेगा और शेर का क्या बन जाएगा? भोजन। तो बिले हटाते हैं तो कहाँ प्रवेश करेगा? तो उसकी जगह आ जाएगा, चाहे आप कस्मिन लिखो, चाहे क्या लिखो, कुत्र लिखो, दोनों सही है। कुछ आंसर बनेगा, आह्वानेन श्रृंगालय कुत्र प्रविश्य सिंहस्य भोज्यम भविष्यति या आह्वाने श्रृंगालय कस्मिन् प्रविश्य सिंहस्य भोज्यम भविष्यति। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर फाइव है, घटनाक्रमानुसारम वाक्यानि लिखत। यानी घटनाक्रम के अनुसार वाक्य लिखिए। इसमें स्टूडेंट्स बोर्ड में भी ये क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको कि आपको आप ही के चैप्टर में से भी कुछ उठा लिया जा सकता है या कोई बाहर से ऐसी कहानी जो आपने नॉर्मल पढ़ी हुई है या सुनी हुई है, उसमें से कोई एक पैराग्राफ उठाएगा और उसकी उल्टी लाइनों को उल्टा सीधा कर देगा और आपको उसको रीअरेंज करना है। यानी उल्टा सीधा कर रखा है, उसको आपको वापस सही करके घटना के अनुसार पहले क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ, उसको उस तरीके से लिखना है। जैसे यहाँ दे रखा है स्टूडेंट्स, गुहाया स्वामी दधिपुच्छ नाम है श्रृंगाल समागच्छत। गुफा का स्वामी दधिपुच्छ नामक का श्रृंगाल वहां आया। आगे दे रखा सिंह एका महती गुहायाम अपश्यत। शेर ने एक विशाल या बड़ी गुफा को देखा। फिर है परिभ्रमणम सिंह शूद्रातो जात। भूख से शेर इधर उधर घूमता रहा। फिर है दूरस्थ श्रृंगालय रवम कर्तु आरंभ। दूर से शेर ने आवाज करनी शुरू की। सिंह श्रृंगालस्य आह्वानम करोत। शेर ने श्रृंगाल का आह्वान किया। आगे दूरम पलायना पलायमानम मानः श्रृंगालय श्लोकम अपठत। दूरम पलायमानम श्रृंगालय श्लोकम पठत, यानी दूर जाकर श्रृंगाल ने श्लोक पढ़ा। अगला है गुहायाम को अपि अस्ति इति श्रृंगालस्य विचार है। गुफा में कोई है, ऐसा श्रृंगाल ने सोचा। तो अब सबसे पहले क्या आएगा? परिभ्रम सिंह शूद्रातो जात। इधर शेर भूख की वजह से इधर उधर घूमता रहा। उसके बाद सेकंड नंबर आएगा शिया एका महती गुहाम अपश्यत। शेर ने एक बड़ी गुफा देखी। थर्ड नंबर पे स्टूडेंट ये आएगा गुहाया स्वामी दधिपुच्छ नाम है श्रृंगाल समागच्छत। गुफा का स्वामी दधिपुच्छ नाम का श्रृंगाल वहां आया। फिर क्वेश्चन नंबर फोर पे आएगी गुहाया को अपि अस्ति इति श्रृंगालस्य विचार्य। गुफा में कोई है, ये श्रृंगाल ने क्या किया? विचार किया। नंबर फाइव पे स्टूडेंट से आएगा दूरस्थ श्रृंगालय रवम कर्तु आरंभ। दूर जाकर उसने आवाज करनी शुरू की। सिंह श्रृंगालस्य आह्वानम अकरोत्। और फिर शेर ने श्रृंगाल का क्या किया? आह्वान किया। लास्ट में है दूरस्थ पलायनम श्रृंगाल श्लोकम पठत। दूर जाकर श्रृंगाल ने श्लोक पढ़ा। इस प्रकार स्टूडेंट्स आज हमारा चैप्टर सेकंड कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर थर्ड पढ़ेंगे। आपको ये पूरा होमवर्क है, वो नोटबुक में नोट करना है स्टूडेंट्स।